हे जग पीता हे जग कबो मुझे अपने नाम का दान दो तुझे अपने मन में न देख लो वह ज्यान दो हे जग पीता हे जग कबो हे जग पीता हे जग कबो कर दो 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 यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान समाध्याह अश्टव अंगानी महर्शी पतंजलीन योग सोत्रों के अंदर यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान और समाध्य के रूप में अश्टांग योग का वर्णन किया है बाष्य जीवन की सुचिता के लिए अहिंसा सत्य अस्ते अब्रम्मचर्य अपरी ग्रह रूप यमू का तथा आंतरिक जीवन की पवित्रता के लिए शाउच संतोश तपस्वाध्याई इश्वर प्रणिधान रूप नियमू का पालन करना बहुत जरूरी है यमन्यमू का पालन करते हुए फिर हम आसन का अभ्यास करें सिर सुखम आसनम सुख आसन में बैठ जाएं सिध्धासन में बैठ जाएं या पदमासन में बैठ जाएं जिस आशन में बैठने में सुविधा हो उस आशन में बैठ करके फिर प्राणायाम का प्रति दिन अभ्यास करें। प्राणायाम के करने से समस्त सारिरिक रोग दूर होंगे, मानसिक व्याधियों से छुटकारा मिलेगा और हम आत्मस्त हो करके सिद्प्रज्य हो करके अपने ही आत्मा में उस विश्वात्मा को देख पाएंगे जान पाएंगे अनुभाव कर पाएंगे तो सबसे पहले बैठे हम सिद्धासन सुखासन या पदमासन में बैएंपैर की एडी को सीवने नाडी से लगा करके दहने पैर की एडी को बैएंपैर की एडी के उपर पंजा एक दूसरी पिंडली और जंगा के बीच में दोनों घुटने जमीन पर और दोनों हाथ घुटनों के उपर तीन अंगुलियां खुली हुई और पहले अंगुली और अंगुष्ट इनके अगरभाग आपस में मिले हुए, यह ध्यानमुद्रा ज्यानमुद्रा है। इस ज्यानमुद्रा यह ध्यानमुद्रा में बैठकर के आप प्राणायम का sophomore करें। यदि आपको वात रोग हैं तो आप वायू मुद्रा में पहली अंगुली को जब अंगुष्ट के मूल में लगा देते हैं तब वायू मुद्रा हो जाती हैं इसमें बैठ करके भी हम प्राणायम का भ्यास कर सकते हैं और सिध्धासन के अतिरिक्त आप पदमासन में दहने पैर को उठा करके बाएं जंगा पर रख देना और बाएं पैर को उठा करके उसके पंजे को दहने जंगा पर रख देना और संभव हो कि दोनों पैर के एडिया नाभी के दोनों और लग जाएं तो यहां हो जाता है पदमासन इसमें बैठकर के भी प्राणायम किया जा सकता है जो सिध्धासन या पदमासन में न बैठ सकते हो वे सुखासन में जिसमें आराम से आप सीधे बैठे हो और मेरो दंड़ आपका सीधा हो ऐसे आसन में बैठ करके भी आप प्राणायम कर सकते हैं जो विक्ति नीचे ने बैठ सकते हो वे कुर्सी पर बैठ करके भी प्राणायम का भ्यास कर सकते हैं और अब करते हम प्राणायम की प्रक्रिया में सब से पहले भस्त्री का प्राणाया स्वासों को भीतर गहरा भरेंगे और बहार छोड़ेंगे प्रसन्नता से आनंद से शांत चित्त हो करके धर्ये से स्वासों को भीतर गहरा भरना फेफणों तक डायफार्म तक पेट में नहीं भरना पेट में कोई भी ऐसा औरगन नहीं है कोई भी ऐसी ग्रंथी नहीं आपके उदर के अंदर जो आक्सिजन को आउशोशित करती हो इसलिए आक्सिजन को एब्जोर्व करते हैं हमारे फेफडे, हमारे लंस इसलिए स्वासों को भीतर गहरा फेफडों में ही भरना पेट में नहीं सासों को गहरा भरेंगे भीतर पवित्रता, दिव्वता, शक्ति उर्जा पवित्रता का आधान करते हुए गहरे सास भीतर भरें और बाहर छोड़ें गहरे सास भर रहे हैं भीतर और छोड़ रहे हैं बाहर लेने और छोड़ने में एक जैसा दबाव पुरी शक्ति की साथ सासों को भीतर गहरा भरें और छोड़ते समय पुरा सास बाहर छोड़ें मन में एक प्रसन्नता और आनंद का भाव एक प्राप्ति का भाव शुब हे इस ब्रह्माणध का उसको में अपने मस्तिस्क में, अपने मन में, अपने प्राण में, अपने आत्मा में, अपने देह में मधारन कर रहां। शुब्ध का आधान करते हुए, पवित्रता का आधान करते हुए, तेह में आप कर रहे हैं भस्तरी का प्राणाया। किसी तरह का तनाव नहों चहरे के उपर, प्रसन्नता से, सहजता से, एकागरता से, भावपुनता के साथ, जैसे आपको कुछ प्राप्ति होती है जीवन में तो कैसे प्रसन्नता होती है खुसी होती है इसी तरह का एहसास प्रणायम करते समय आपके चेहरों पर हो जब जब थकान लगे तब तब बीच में विश्राम कर ले फिर दुबारा से करें फ्रदय को स्वस्थ बनाने के लिए फेफडों को स्वस्थ बनाने के लिए मस्तिस्क सम्मंधी समस्त व्याथियों से चुटकारा पाने के लिए जिनको डिप्रेशन की प्रणायम हो विभस्त्री का प्रणायम करना अवश्य हो जिनको माईग्रेन पेन हो वे भी भस्त्री का प्राणायम अवश्य करना माईग्रेन पेन, डिप्रेसन की प्रोब्लम, पार्किंसन का रोग पैर्लासिस की समस्या से आपको छुटकारा मिलेगा भस्त्री का प्राणायम करके समस्त सनायू आपके परिपुष्ट होंगे सबल होंगे भस्त्री का प्रणायम से प्राण अपान व्यान उदान समान ये पंचविध प्राण ही चलाते हैं आपकी देह को इस भस्त्री का प्राणायम के करने से आपके पंचविध प्राण परिपुष्ट हो रहे है सस्थ हो रहे हैं उर्जाबान हो रहे हैं ऐसा विचार करते वे करें फिर से एक बार प्रारम मेरा प्राण में कोश परिपुष्ट हो रहा है सबल हो रहा है उर्जाबान हो रहा है प्राण अपान व्यान उदान और समान ये पंचविध प्राण परिकुष्ट हो रहे हैं सबल हो रहे हैं मेरा बोड़ी का जो औरा सिस्टम है वो स्ट्राउंग हो रहा है मेरा देह जोतिर मैं तेजों मैं आभा मैं हो रहा है अपने आपको दिव्य आभा से दिव्य जोती से दिव्य पतास से दिव्य जान से दिव्य आलोड से ईश्वर्य शक्ती से और तब प्रोत अनुभव करते हुए करना इस प्रणायम को इस प्रणायम के करने से विक्ति की आभा बढ़ती है, हमारा जो आभा मंडल है उसका विस्तार होता है, जो हमारी इत्रीकर बोड़ी की जो एनरजी है, जो ओर्जा है, जो ओरा है वो इससे स्टांग होती है, बस्तरी का प्रणायम से विश्शाम रुख जाएं, पुनह विश इस तरह से दिव्यता, शक्ति, उर्जा और पवित्रता का आधान करते हुए प्रति दिन दो मिनट ये भस्त्री का प्रणायम करना। पांस मिनट इस प्रति दिन करके आप जटिल रोगों से निव्रुती पाना और सदा स्वस्थ रहने की एक उर्जा पाना इस प्रति दिन करके। कपाल भाती प्रणायम बस्त्री का में हम स्वासों को भर रहे थे और छोड़ रहे थे। कपाल भाती में खाली छोड़ना है स्वासों को बाहर। स्वासों को बाहर छोड़ रहे हैं और जब स्वासों को बाहर छोड़ते हैं तो उदर का आकोंचन होता है सहज। पेट जाता है अपने आप अंदर प्यत्न पूरख स्वासों को बाहर छोड़ना है। पेट अपने आप जाएगा अंदर जैसे वमिटिंग होता है तो कैसे आपका पेट अंदर खिच जाता है। जैसे आप नाखसाप करते हैं तो कैसे? पेट खिचता है। होता है कपाल भाति प्राणाया। जब ठकान लगे तब ही रुख जाएं प्रारम्भ में आप इसको तीस बार ही करें तीस बार करने पर पूरी तरह से आप ठक जाते हैं फिर विश्राम करें विश्राम करके दुबारा हम प्रारम्भ करेंगे तो ये कपाल भाती प्राणाया कपाल कहते हैं मस्तिस्क केस अग्रभाग को और भाती कहते हैं दीपती को इस प्राणायम के करने से माथे पर एक ओज, तीज, आभा, कांती, जोती, लावन्य आ जाता है ये कपाल भाती प्राणा है विशेश उप्योगी है चेहरे की आभा बढ़ाने के लिए जो विक्ति कपाल भाती प्राणा हैं करेंगे उनके कपाल पर, उनके ललाट पर एक आभा होगी, एक जोती होगी, एक तीज होगा, एक कांती होगी, एक लावन्य होगा इसलिए अपने शरीर को सुन्दर बनाने के लिए चेहरे को सुन्दर बनाने के लिए आपको किसी कास्मेटिक लगाने के आवश्यक्ता नहीं आप कीजी कपालभाती प्रणायम, चेहरे पर होगी एक आभा, चेहरे पर होगा एक तीज और कपालभाती प्रणायम के करने से मुलाधार चक्र जागरित हो जाता है फिर कुंडलीनी जागन होता है कपालभाती प्रणायम के करने से कापाल्भाति प्राणायम करते वक्त मुलाधार चक्र में ध्यान करें सहज ही कुंडली की जागृत हो जाती हैं हम और धुरेता बन जात 사랑 शक्ति स्रास को पुरी शक्ति के साथ में बाहर जोड़ रही हैं और मन में है एक संकल्प, एक विचार, कि मेरी शरीर में जितने वी रोग हैं, विकार हैं, दोश हैं, अशुधियां हैं, सब बाहर निकल रहे हैं, शरीर में जब विजाती अतत्म संग्रहीत होते हैं, तभी रोग पैदा होते हैं, आप कपालभाती प्राणायम को करते से में म इसने विचार करें शरीर के जितनी वे नेगेटिव एनरजी है सब बाहर निकल रही है रोग विकार दोस बाहर निकल रहे हैं चित्त में भी जो जन्म जन्मान्त्रों के असुब विचार थे संसकार थे वे सब बाहर निकल रहे हैं कांसेस अनकांसेस और सबकांसेस मैंड में जो भी अशुब था सब बाहार निकल रहा है जब ठक जाएं तभी रूख जाएं अपने शक्ती का तिक्रमना न करें फिर से विश्राम करें बीच में एक बार जिनको हाट की प्रब्लम हो जिनको हाई ब्लड प्रेशर हो उच्छ रक्तिचाप के रोगियों को और ह्रदय रोगियों को मध्यम गती से इस प्रकार से करना चाहिए ये प्रणाया तिप्रता से न करें हिरदर होगि तिप्रता से न करें उच्छ रक्तिचाप के रोगियों को जो कमजोर विक्ति उनको भी धीरे धीरे ही ये प्राणाया करना चाहिए और जब ठक जाएं तभी रुख जाएं अपने बल का अपने शक्ति का तिक्रमना न करें इदि मोटा पा घटाना है तो इस प्राणायम को पास से दस मिनट कीजिए धीरे-धीरे अभ्यास पढ़ाना पहरे दिर एक मिनट ही करना फिर धीरे-धीरे दो मिनट तीन मिनट चार मिनट पास मिनट अधिक्तम दस मिनट करना इस प्राणायम को जो विक्ति मोटा पा घटाना चाहते हैं जो विक्ति पेट को सदा स्वस्थ रखना चाहते हैं जो कब्ज से छुटकारा पाना चाहते हैं जो गैस्टिक और एसिडीटी से छुटकारा पाना चाहते हैं जो सिरोसिस आफ लिवर की प्रोब्लम से छुटकारा पाना चाहते हैं जो हैपिटैटिस बी को मिटाना चाहते 20 प्राणायम को अवश्य ही 5 से 10 मिनट धीरे धीरे बढ़ाना अभ्यास यह प्राणाया प्रोश्टेट की प्रोब्लम को पूरी तरह से मिटा देता है कपालभाती प्राणायम के करने से यूट्रेस की गाठे भी डिजोल हो जाती बहुत अद्बुत है प्राणायम इसलिए मैं कहा करता हूँ धर्ती की संजीब नहीं है कपालभाती प्राणायम जो विक्ति स्वस्थ रहना चाहते हूँ और जो विक्ति जटिल रोगों से छुटकारा पाना चाहते हूँ कोई भी रोग हो धर्ती का कोई भी रोग ऐसा नहीं है जो कपालभाती से ठीक न होता हूँ कपालभाती प्राणायम को करते समय मुलाधार चक्र में ध्यान करना तो फिर आप पाएंगे कुणले निजागन का आनद मुलाधार चक्र से एक जोती एक आभा एक प्रकास पुंज उपर उठता हुआ स्वाधिष्ठान मनीपुर्ण हृदयय अनहत विशुद्धि आज्या चक्र का सोधन करता हुआ सहस्रार चक्र तक पहुंचेगे सबी चक्रों का शोधन हो गया इसलिए चक्रों के शोधन के लिए डापटीज के रोक के लिए मोटा पे से स्चुटकारा पाने के लिए पेट की समस्त समस्याओं को मिटाने के लिए कोलेश्टॉल और टेगलिस्टाइट को कम करने के लिए बात ही अध्भुत है ये कपालभाती प्राणायों डैबटीज के लिए, मोटापे के लिए एलर्जिक प्रॉब्लम्स के लिए, अस्थमा के लिए साइनोसाइटिस की प्रब्लम के लिए एलर्जी के लिए जिनको सुब उठकर की छींके आते हैं उनके लिए और जिनको स्नौरिंग की प्रब्लम है जिनको खराटे आते हैं उनके लिए भी बहुत जरूरी है ये प्राणायम जिन बच्चों का मन नहीं लगता पढ़ाई में वे भी अच्छे इस प्राणायम को करेंगे तो उनका मन इतना एकाग्र हो जाएगा कि फिर पढ़ाई में अपने आप लगेगा मन की एकाग्रता के लिए बहुत जरूरी है कपालभाती प्राणायम कंस्ट्रेशन पावर बढ़ती है कपालभाती प्राणायम से फिर से करेंगे इस प्राणायम का प्राणा सासों को बाहर छोड़ रहे हैं पेट अंदर जा रहा सासों को बाहर छोड़ते वे करना यू नहीं करना ये गलत हो जाएगा स्वासों को बाहर छोड़ना तब अपने आप होगा सहर कमपवात जैसे रोग से भी छुटकारा मिलता इस प्रणायम से समस्त वात व्याधिया परिक्षिन होती है वात पित और कफ्तिनों दोसों का भैलेंस हो जाता है समदोसाह समग्णी सह समधातो मरक्याह प्रसन्न आत्मा इंद्रिय मना स्वस्थित्य वधियते पूर्ण स्वस्थता पाते अपका इस कपालभाती प्रणायम के द्वारा समदोश हो जाते हैं समग्णी हो जाती है धात्में सम हो जाती है, मल का विसर्जन ठीक से होने लगता है, शरील की सारी क्रियाईं अपने आप विवस्थित हो जाती है, आपकी चेहरे पर एक प्रसन्नता आती है, मन में एक आनंद आता है, उत्साह आता है, जीवन में एक दिव्वता आती है, प्रसन्न आत्म इंद्रि यहां हुआ कपाल भाती प्राणाया धर्ती की संजीवनी है कपाल भाती प्राणाया आतुरों के लिए रोग से पीडित विक्तियों के लिए चाहे किसी को कैंसर है चाहे किसी को हैपेटाइटिस भी है चाहे किसी को एट्स की प्रब्लम है सब के लिए जरूरी है प्रणयाम और सब रोगियों के उपर एक एक पर नहीं लाखों लाखों व्यक्तियों पर प्रियोग करके हमने पाया है कि कपाल भाती के बराबर ना कोई दूसरी ओशद है ना कोई दूसरी योग की विधा है इसलिए हम कपाल भाती प्रणायम को विशिश रूप से करा दें और योग के मनिश्यों ने सट कर्म में भी इसका वणन किया धोतिर बस्तिस तथा नेती ही त्राटकम नोलिकम तथा कपाल भाति श्य एतानी सट कर्मानी प्रजक्ष दे यह है कपाल भाती कपाल भाती को अवश्य ही पांस मिनट तो कम से कम जरूर करें आपको भोजन मिले या न मिले आप नास्ता करे या न करें लेकिन कपाल भाती प्राणायम को अवश्य करें कपाल भाती प्राणायम आपकी जीवन का एक संकल्प होना जाहिए आप प्रतिज्यां करें कि मैं कपाल भाती प्राणाय बिना किये भोजन नहीं करूँगा कपाल भाती करके ही भोजन करूँगा कपाल भाती करके ही नास्ता करूँगा उसकी बिना में नास्ता नहीं करूँगा अब भोजन नहीं करूँगा फिर देखना, जिंदगी में कभी आपको कोई भी रोग नहीं हो सकता, लाखो रुपए की बचत होगी, सरीर आपका स्वस्थ होगा, भगवान का दिया हुआ ये देह रूपी मंदिर फिर देवाला बनेगा, ये देह देवाला है, लोग कहते हैं सरीर व्याधी मंदिरम, अप अपने आपको जानना, अपने आपको पाना, फिर अपने ही इस अंतर में उस ब्रह्म को पाना, इकागरता मिलेगी, ध्यान में गहरे उतरेंगे कपालभाती प्रणायम से, फिर से एक बार करेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे, सहस्ता से करते हैं, स्वास्ता से बाहर छोड रहे हैं। माताओं को यूट्रेस की कोई भी प्रोब्लम है इससे मिटेगे। टूपस बंद हैं तो खुल जाएंगे इससे। यूट्रेस के अंदर गाठे हो गए तो इसे अपने आप डिजुल हो जाएंगी। मैंने देखा है कैंसर तक लिगांठे है इससे पहलती है। जब सारे दोस्त, सारी असुधियां, सारे विकार जब बाहर निकल गए तो फिर आप रह जाते हैं केवल पवित्र, शुद्ध, बुद्ध, निर्मल, चैतन्य, आनंद मैं भाव में आप अवस्थित हो जाते हैं। यह हुआ कपाल भाती प्रानयाम और अब करेंगे बाश्य प्रानयाम के बाद में तीन बार बाश्य प्रानयाम करने और बाश्य प्रानयाम करके समस्त उदर रोगों से निवरिती पाना, हर्निय के रोग को मिटाना, हर्निया पूरी तरह से मिट जाता है बाश्य प्रानयाम के करने से दहा तो संबंधी व्याथिया मिठ जाती हैं पेसाब से संबंधी जितने वी रोग है वह खत्म हो जाते हैं प्रोषटेट की प्रब्लम पूरी तरह से दूर हो ने करते हैं हम वाश्य प्राणायम करके जिनको हाट की प्रोबबलम हो इस विप रहता हो विभी ने करना जेदी दवा लेने से आपका वी-पी न॓र्मल रहता है तो आप डस पंध्रा सेकन्ड एक बार में इस प्राणयम को कर सकते हैं अधिक्तम 11 बार बहुत अभ्यास लंबा करना हो तो 21 बार भी किया जा सकता है आम विक्ति को सामन्ने विक्ति को ये कम से कम तीन बार अवश्य ही करना चाहिए स्वासों को अंदर भरेंगे स्वास अंदर भरने के बाद फिर बाहर छोड़ देंगे तीन बंध लगेंगे ठोड़ी को कंट कूप में लगाएंगे पेट को सिकोड के पीट से लगा देंगे नाभी से नीच वाले भाग को पर खीचेंगे ठोड़ी को कंटकूप में लगाना जालंदर बंध कहलाता है पेट को सिकोड के पीछ से लगा देना उड़ियान बंध कहलाता है और नाभी से नीचे वाले भाग को पर खीज के रखना ये मूल बंध कहलाता है स्वास को बाहर छोड़ने के बाद में रेचक करने के बाद में ये तीन बंध लगेंगे योग में स्वास को अंदर भरना पूरा कहलाता है बाहर छोड़ना रेचक कहलाता है बाहर का बाहर ही रोक देना बाही कुम्भग कहलाता है और अंदर भर के अंदर रोक देना ये अभ्यांतर कुम्भग कहलाता है बाही प्राणायम करते हुए हम रेचक करेंगे और बाहर ही रोक देंगे स्वास को और तीन बंध लगाएंगे फिर जाल अंदर बंद को हटाते हुए स्वास को अंदर भरेंगे और तीनों बंदों को छोड़ देंगे फिर सिस्वास बाहर निकालेंगे और तीन बंद लगाएंगे इस प्रकार से कि अश प्राब वाईवी होाँ गो प्रोड़ में इस तरह से बाश्चिय प्राणायम को कम से कम तीन बार से ले करके पांच बार तक रूज़ करना और यदि आप अभ्यास बढ़ाना चाहते हैं तो धीरे धीरे अभ्यास बढ़ाईए और ग्यारह बार तक और सीते काल में आप इसको 21 बार तक कर सकते हैं सामान्य प्रक्रिया तीन से पांच बार की है बाश्य प्राणायम के यूट्रेस के लिए विशेश उप्योगी होता है बाश्य प्राणायम जिन माताओं बहनों का यूट्रेस बाहर निकलता हो या टूप्स बंद हो उनके लिए भी विशेश उप्योगी है बाश्य प्राणायम हरनिया के रोगियों के लिए विशेश उपयोगी है बाहिय प्रणायाम साथ ही समस्त उदर लोगों से छुटकारा दिलाता है बाहिय प्रणायाम बाहिय प्रणायाम करने के बाद में अब हम करेंगे अनुलोम विलोम प्रणायाम हमारे शरीर के अंदर 72 करोड बहतर लाख दस जार दो सो दस नाड़िया हैं उन्हें समस्त नाड़ियों का शोधन होगा अनुलोम विलोम प्रणायाम की द्वारा वाम और दक्षिन बाएं और दहीने नाक का आलंबन लेके हम करें ये अनुलोम विलोम प्रणायाम को बाएं को ही चंद्रस्वर और दहीने को सुड्रस्वर कहते हैं योग सास्त्र में बाएं नाड़ि को इडा नाड़ि और दहीने को पिंगला नाड़ि कहते हैं दहीने हाथ खोपर उठाएं दहीनासिका को बंद करें चंद्रस्वर से प्रारंभ करें ये इसी को चंदर को ही गंगा और सुर्य को ही यमना और मध्य को सरस्वती कहते गंगा यमना सरस्वती त्रिवेनी सब भीतर ही है दहने नाक को बंद के अब आएं से स्वास को भीतर भरें धीरे धीरे पूरा स्वास भीतर फिपरू में भर गया अब बाएं को बंद करें बीज की मध्यमा और अनामी का उंगली से और दाएं से बाहर छोड़ें अब दाएं से अंदर भरें और दाएं आग को बंद करें अंगुठी के माध्यम से बाएं से बाहर छोड़ें अब बाईं से लें दाईं से बाहर छोड़ें ये क्रम बधता चलती रहे फिफडों में ही पुरा स्वास अंदर भरे भरते रहें घहरा स्वास भीतर पेट में न भरे फिफडे फोनने चाहिए क्योंकि कोई भी ऐसा ओर्गन आपके पेट में नहीं है जो ऑक्सिजन को एबजोरू करता हो एफजूर करते हैं आक्सिजन को आपके फिफड़े इसलिए फिफडों में भरना गहरा और छोड़ना भी पूरा लंबा भरना भी पूरा लंबा हाट की प्रोब्लम है तो भी करना हाई बीपी है तो पूरी तरह से ठीक होगा इसी प्राणायम से लेकिन तिब्रता से ने करना सेज हो करके करना, धैर्य से, प्रसन्नता से, आनंद से, मस्ती से, भाव पुनता के साथ करना, और सासों को लेते और छोड़ते से मैं मन में ओंकार का ध्यान करना, बीच में विश्राम करें. कुनले जागरित होती अनुलोम विलोम प्राणायम से, प्राणायम को करते से मैं मन में भाव करें, विचार करें, संकल्प करें, कि मेरे सवी चक्र जागरित हो रहे हैं, भेतर प्राण की उर्जा उद्बुद्ध हो रही है. मन में एक संकल्प निरंतर चलता रहे, मन, प्राण, आत्मा, सब कुस, जोतिर में तेजों में हिरन्य में हो रहा है. अश्ट चक्र नवत द्वारा देवा नाम पर युध्या, तस्याम रिन्या कोसा हो, श्वर्गो जोतिशा पिता है. भगवान अथर वीद में कह रहे हैं, ये देह अश्ट चक्रो नोद्वारों से युक्त देवों की नगरी पूरी अयोध्या है, इसी के अंदर एक अम्रित से भरा हुआ अथा बंडार है, आओ हम पाएं उस अम्रित के खजाने को अनुलूम बिलूम प्रणायम करते बाद, फिर से लगाएं दाहिनी, नासिका के उपर दाहिन हाथ के अंगुठे को और बाएं से सास को भी तर भरे, और बाएं को बंद करके फिर दाहिन से बाहर चोड़ दे, फिर दाहिन से भरे, बाएं से बाहर चोड़ दे, स्वासों के उपर एक लैबद्धता प्राणों के साथ में एक तार्तम्मिता प्राण के साथ में भीतर से एक संगीत सा जंकित होने लगे सहज हो करके प्राण के साथ मितन में हो करके करना ये प्राणाया और मन में विचार करना इस ब्रह्मांड से इश्वरी उर्जा का वर्षन हो रहा है चार और से इश्वर का आनंद इश्वर की करना इश्वर की जोती इश्वरी दिव्य जान का वर्षन हो रहा है दिव्वे जान के संप्रेशनाई हो रही है चार और से इश्वरी आनंद को इश्वरी शान्ती को इश्वरी जोती को इश्वरी शक्ती को अनुभव करना शन्नु देवीर अभिष्टय आपू भवन्त पीतय सैयो हो अभिश्वर्थ ये प्रफो आपका आनंद चारों और से वरस रहा है शक्ति पात की दिख्षित होंगे आप अनुलोम मिलोम प्रणायम करते हुए विचार करना भाव रखना संकल्प रखना ब्राहमे शक्ति की साथ में जुड़ करके कि मैं इश्वरी आनंद पा रहा हूँ इश्वरी शक्ति पा रहा हूँ इश्वरी ज्यान का वर्षन हो रहा है ऐसा विचार करना भाव विश्षाम सहज हो करके स्वासों परमन को केंदरित करके बीच में विश्षाम करना यह अनुलोम मिलोम प्रणायम समस्त वात रोगों से समस्त कफ रोगों से समस्त पित तरोगों से छुटकारा दे राती है इसलिए यह आपको अर्थराइटीस है रोमेटाइड अर्थराइटीस है औस्टियो अर्थराइटीस है काटिलेज आपके घिस गए लेगामेंट साब के टीरे हो गए सायन्यूवल फ्लूड आपका जो लिक्विड होता है जोड़ों के अंदर वो कम हो गया तो यह प्राणायम करने इस प्राणायम के करने से आपका सायन्यूवल फ्लूड जो लिक्विड होता है जोड़ों के अंदर वो अपने आप नियमित मात्रा में आ जाएगा लिक्पीड जो कम हो गया था वो बनने लगेगा काटिलेज जो गिस गये थे दुबारे से बनने लगेंगे लेगामेंट जो टेड हो गये थो ठीक हो जाएगा हाथों की अंगलियां जो आपकी विक्रत हो गई थी दुबारे से ठीक हो जाएगा अर्थाइटी सा है तो ये अन हाट के अंदर ब्लोकेज हैं? तो अनुलूम विलूम प्राणायम करना? 70-80%ी ही नहीं. एंडर परसेंट तक जिनको ब्लोकेज थित उनको ठीक क्या, हमने अनुलूम विलूम और भ्राम्री आधी प्राणायम करें. इसलिए हार्ट के ब्लोकेज के लिए कोलेस्टरॉल को कम करने के लिए ट्रेगलिस्टराइट को कम करने के लिए इसनोफिल्स को कम करने के लिए जितने भी प्रकार की सरीर में टॉक्सिसिटी बढ़ी भी होती है, और अक्सिडेंस बढ़े विया तो उनको निमित करने के लिए जरूरी होता है, अनुलोम विलोम और प्राणाया, इसलिए निमित रूप से इसको करना और पाना हृदरोगों से छुट करना, पाना आपने आप नेमी तो हो जाएंगे आपके ट्राइड और कॉलेस्टा उच्रक तचाप हमेशा के लिए फिर सामान्हें हो जाएगे उच्रक तचार का स्थाई उपचार है अनुलोम विलोम प्राणायां फिर से करें ये इसी प्राणायम को प्रारम बाएं से लेना निरंतर दाएं से छोलना फिर दाएं से लेना और बाएं से छोलना निरंतरी क्रम जारी रखना सहजता से प्रसन्नता से एक दूसरे के वृद्धना सिका से एक दूसरे के अंटी-नोस्ट्रल से इस तरह से करना ये प्राणायां अनुलोम विलोम और पाना फिर समस्त्रोगों से छुटकारा रहा कि पार्कींसन का रोग मिटेगा इस अनुलोम विलोम प्राणायां से अर कमपवाद से हमेशा के रहे छुटकारा मिटेगा डिपकरेशन का एक मात्र यदि कोई समाधान है तो वह है प्राणाया अनुलूम अभिलूम प्राणायम कीजिए डिप्रेशन से छुटकारा में जाएगा माइग्रेन पेन आपका सदा के लिए ठीक हो जाएगा मस्तिस्क के सनायों के अंदरा आये हुए ब्लॉकेज दूर हो जाएगे इसलिए मैं कहता हूँ इससे परलाइसिस ठीक होता है कमपवात ठीक होता, मस्तिस्क संबंधी जितने भी व्याधियां हैं, अस्थमा की प्रब्लम सैनस, सैनसाइटिस, एलर्जिक प्रब्लम छी के आना, सनौरिंग की प्रब्लम सब से छुटकारा मिलेगा अनुलोम विलोम प्राणयम से, बीच में विश्राम करते रहें, और स्थास के साथ में ओंकार का ध्यान करते हुए, अनुलोम विलोम प्राणा चाहें, तो ध्यानात्मक द्रिश्टी से भी विश्री शुप्योगी होगा अनुलोम विलोम प्राणयम, ओम-ओम का ध्यान, सासों के साथ हो, कुंडलेनी शक्ति की जागरण के लिए बहुत जरूरी है अनुलोम विलोम प्राणायम के करने से मुलाधार चक्र में सन्नेहित दिव्व शक्ति का उर्धरू पांत्रन हो जाता है मुलाधार चक्र के शक्ति का उर्धरू पांत्रन ही है कुंडलेनी जागरण इसी को योग सास्त्र में उर्धुरीता होना काह जाता है वेदों में स्वयम परमात्मा कहते हैं तुम उर्धुरीता बनो प्रणायम करके मृत्यू पर विजय पाओ प्राणा पानो मृत्यूर्मा पातम आओ हम प्राण के उपर सयम करके मृत्य उपर भी विजय पाना सीखे निर्विचार वैशा रद्य अध्यातम प्रसाद महर्शिप तंजरी कहते हैं अनुलोम विलोम प्राणायम करते हुए आप निर्विचार स्थिती में पहुंच जाते हुँ और निर्विचार स्थिती में पहुंच करके भगवान की करोना, भगवान का अनंद, भगवान का दिव्य जान आपको मिलता है इश्वरी करोना बरस्ती है फिर इश्वरी शक्ती बरस्ती है इसी को शक्ती पात कहते है कुन्यने निजागन और शक्ति पात के लिए जरूरी है कम से कम दस मिनट ये प्राणायम प्रतिदिन करना और महर्शिप पतंजली इससे आगे कहते हैं कि जब तुम निर्विचार स्थितने पहुंच करके प्रज्यां प्रसाद पाते हो तो फिर क्या होता है रितम भ्रह अततर प्रज्या वहार रितम भ्रह प्रज्या मिल जाते हैं जीवन का सत्य वोध होता है जीवन का सारा असत जीवन का सारा तमस मिट जाता है अंतस पवित्र हो जाता है भीतर के सारे दोश जन्म जन्मान्त्रों के जो छाहिवे चित्य के अंदर अविद्या के संस्कार सब मिट जाते हैं और हम पाते हैं अपने सक्ते सुरूप को और पाते हैं अपने ही भीतर उस विरावट ब्रह्म को फिर से करें ये एक बार इसी प्राणायम को और फिर दें य विश्टां और अब सहज हो करके अंतरमुख हो करके सित्प्रज्य हो करके आज जयां चक्र में मन को केंद्रित करते हुए मन तो आपने आप ही सहज इकाग्र हो जाता है प्राणायाँ आज जयां चक्र में मन का निक्रह करते हुए आप करेंगे भ्याम्री प्राणाया ब्रह्म का आपवान मन में विचार करना ओंकार विश्वनियनता शक्ति ओंकार सतिदानंद सरूप परमात्म ओंकार का ध्यान करते हुए आज जयां चक्र में मन एकाग्र रखते हैं नाद में उचार करें योंकार का मुख बंद रहेगा नासिका से इस्वास लेना और नासिका से भ्रमर की तरह ध्वनी करते इस्वास को बाहर छोड़ना है कान बंद होंगे अंगठों के मात्यम से कान के उपर जो भाग उपर उठा हुआ है उस धकन से भाग को अंदर दबाएंगे बंद कर दे और पहले अंगली रखें ये मात्य पर शेश तीन अंगलिया मिली हैं और नासिका के और आँख के मूल में यहां पर पहले अंगली को लगा दें बीच वाली अंगली इस तरह से लगाएं तीर अंगलिया मिली है इन में से जो पहली अंगली है उसको आख और नाख का यहां पर जो मूल भाग यहां पर हलका सा लगा करके दबाएं और आज्या चक्र में मन को रखेंगे केंदे तो आज्या चक्र में एक आभा एक जोती पुंज एक प्रकाश पुंज स्वतह आपको दिखाई देगा और उस दिव्य आभा में उस प्रकाश पुंज में उस दिव्य आलोक में उस दिव्य जोति में आप समाहित से हो जाएए उनकार आनंद में जोतिर में देजु में शांति में उस भगवान का आनंद उस भगवान की करणवा उस भगवान का दिव्यज्यान मुझपर बरस रहा है चार ओर से आनंद स्रोत बह रहा है परंपितार परमिश्वर के अंदर समाहित होगुके करें ओंकार उस ब्रह्म का सरवोपरी नावinka हिमालय के अंदर स्थित उच्च परवयत का राश पर भी स्वेम परमात्मा ने अपना नाम लिखा ओमिती काक्ष्रम भर्म ओमिती काक्ष्रम भर्म है गेता में स्वेम भवाश किष्ण के लिए और सब रिश्मोनियों ने इसी ओंकार के जब के द्वारा ब्रह्मतत्तों को पराद पाया इसी ओंकार के जब के द्वारा उन्होंने मोक्ष को पाया आये हम भी ओंकार का नाद करेंगे ब्राम्री प्राणायम करेंगे दोनों हाथ के अंगोठे कानों पर लगाएं स्वास को पूरा अंदर भरें हूं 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 प्राणाया तनाओं से मुक्ति पानाई के लिए हर तरफ विक्ति को तनाओं है चिंता है भै है आशंकाय है अविश्वास है तनाओं तिन ही कारणों से मुख्यरूप से होता है विक्ति को अपने शरीर की व्याधियों से तनाओं हो जाता है स्वयम के कारण से तनाओं अध्वा अपने सम्मंधियों के कारण से तनाओं या अपने व्यापार से तनाव किसी भी तरह का तनाव है आपोंकार का नाद में इस तरह से भ्रमर की तरह धनी करते हुए भ्रामरी प्रणायाम कीजिए तनाव से पूरी मुक्ति भी लेकि आप फिर आपको हैपरटेंशन भी नहीं होगा उच्यरक्ति चाप के रोग को यदि आप स्थाई रोप से ठीक करना चाहते हो तो भ्रामरी प्रणायाम करना और यदि आप चाहते हो हिदरोगों से बचना तो भी भ्रामरी प्राणायाम करना उच्यरक्ति चाप के लिए हिदरोग के लिए हाट कंद्रा आएवे ब्लोकेज को दूर करने के लिए बहुत ही उपयोगी है यह भ्रामरी प्राणायाम समस्त प्रकार के जो तनाओ है उनसे छुटकारा दिलाता है आपको भ्रामरी प्राणायाम प्रात उठकर की करना, साहिंकालस होते वक्त भी इसको करना हर एक वक्ती के लिए बहुत जरूरी है भ्रामरी प्राणायाम का करना समस्त प्रकार के तनाओं से मुक्ति मिलेगी प्रदरोग से मुक्ति मिलेगी और जो भी आपके भीतर नेगेटिव एनरजी वो इससे पूरी तरह से खत्म हो जाएगी अंकार ध्वने के अंदर जो दिव्य स्पंदन होते हैं उससे आपका मन प्राण आत्मा सब कुछ अल्लादित होगा दिव्य होगा दिव्य रूपांत्र होगा आपके तन का मन का विचार का भाव का चित्त का आप प्रति दिन ब्रहामरी प्रणायाम करके positive energy पाना, सकारात्मक उर्जा पाना, ब्रह्मानन्द पाना ब्रहामरी प्राणायम करने से विक्ति के उपर शक्ति पात होता है इसलिए शक्ति पात के दीख्षा से दीख्षित होना चाहते हैं तो भी भ्रामरी प्राणायम करना भ्रामरी प्राणायम के करने से आपको मिलेगा ब्रह्मा नंद जैसे आज हम यहाँ पर गंगा नदी के पवित्र तट पर बैठ करके भ्रामरी प्राणायम कर रहे हैं इसी तरह से महरसि स्वामी दान जी माराज अठारा ठारा घंटे बैठ करके ओंकार की उपासना क्या करते थे उद्गीत की उपासना क्या करते थे गोतम कपिल कणाद जैमिने विश्वामित्र आदिर शी भी इसी तरह से ओंकार के जब की द्वारा ब्रह्म आराधन किया करते थे भगवान शिव और भगवान श्री किष्ण और राम ने भी ओंकार की ही जब की द्वारा उस विराध ब्रह्म के सुरूप को अपने अंतर में धार्ण कर अवदारी पुरुष की कोटी को प्राक्त किया था हम भी समस्त दैहिक और मानसिक रोगों से चुटकारा पाने के लिए इस प्राणायम को प्रति दिल किया करें प्राडासिस के लिए बाइग्रेन पेन के लिए और डिप्रेसन के लिए भी बहुत जरूरी है ये भ्रामरी प्राणाया आत्मिश्वास कमजोर पड़ गए कंसंट्रेशन नहीं हो पाता किसी दिविशे में आप करना भ्रामरी प्राणायम अब हम करेंगे उद्गीत प्राणाया ओंकार का उच्छा आज्या चक्र में ही मन की एकाग्रता बनी रहे भ्रामरी प्राणायम के करने से जो एक दिव्य आभा एक जोती पुझ एक प्रकाश पुझ एक दिव्य आलोक उत्बन्न हुआ था आज्या चक्र में वहीं पर आज्य चक्र में ही मन का निग्रह करते हुए जो इडा पिंगला और सुसुम्णा का संगम है गंगा यमना सरस्वती का जो संगम है त्रिवेनी संगम इस आज्य चक्र में मन का निग्रह रखते हुए ओंकार का उच्चान करेंगे उद्गीत के रूपने और आववान करेंगे उस विश्वनियन्ता ब्रह्म का हम उस अम्रित के पुत्र हैं वयम पुत्रम अदितीर्यों विधरता ममेव अंसो जीवनों के जीव भूतह सनातना इश्वर अंस जीव अभिनाश आओ उस ब्रह्म के अंस अपने आपको अनुभव करते हुए उस महान पिता के पुत्र होने का गोरा और साभिमान आनंद अपने हिदय में रखते हुए ओंकार के साथ में तन्मे हो जाए बावपूनता के साथ में भीतर एक श्रद्धा एक तड़ाफ एक लगन एक समारपन गहरा एक विरह का भाव कहे प्रभो भोगों की अगनी में तपते हुए नजाने कितने जन्म कितने जीवन बीच चुके अप्रभो मुझे योगागनी में तपाओ अप्रभो अपने शेर्ण में लेलो अब मुझे ओर दुखिय न करो प्रभो अब तो मोक्ष देदो अब तो अपने अमृत्य में गोध में प्रभो मुझे अवस्थित करो अपने आपको ब्रह्मा अनंद में अनुभव करते हुए ये मानते हुए कि मुँस परमात्मा की आनंद में गोद में बैठाू। और शत्ता का अनुभव करती हुए, ओइंकार का जाद क corridor, सास को गहला भरते हुए और पाए समस्त दाइहिक और मानसिक रोगों से छुटकारा, और जोड़ें अपनी चेतना को वेश्विक चेतना से, आत्मा को विश्वात्मा से, अपने आपको जाने और अपने ही वीतर विद्यमान उस ब्रह्म को पहचाने आत्मसाक्षातकार और प्रभसाक्षातकार की राहा है यह ओंकार का जब सास को वीतर गहरा भरेंगे और फिर ओंकार का उच्चान करेंगे उद्वीत के रूप में तीन मात्रे होंगी ओंकार की और अर्ध मात्र होंगी मकार की ओ्यूम् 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 ऩुआ झाल